आज मैं आपसे दो तरह की बहुत हेल्दी और टेश्टी मिल्क्षेक की रेश्पी शेयर कर दी हूँ यह दोनों तरह के मिल्क्षेक आपको बहुत सारे एनर्जी देगा और आप इसको दिन भर में कभी भी बना कर पी सकते हैं और यह जटपट और असान बन जाने वाली है यह दोनों मिल्क्षेक मैं थोड़े अलग भूस्त के साथ रिटम हैल्धी वर्जर में बनाना पता है है तो आई देखते ही दोनों तरह के मिल्क्षेक कैसे बनाया जाते हैं तो ये पहला वाला मिल्क से बनाने के लिए मैंने हाँ पे 15-20 काजु को आदे खंटे पहले बीग हो दिया था और अभी ये काजु अची से भीग हैं इनका पाने चानकर हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसके साथ हम एक चोथाई छोटी चम्मा जितना डालचेनी पाउडर डालेंगे डालचेनी पाउडर के लिए आप डालचेनी स्टिक्स को असानी से पीस कर उसका पाउडर बना सकते हैं अब मिठास के लिए मैंने आप चीनी की जगह पे डेट्स का यूज किया ये खजूर तिक दम जो ये सॉट वाले खजूर होते हैं उनके बीच निकालकर हम इसमें डाल देंगे तो ये हमारा एपल सिनिमन शेक पन के तयार है जो कि बच्चों को बहुत जादा पसंद आएगा इसके उपर थोरी से डालचेनी पाउडर से गार्निश करके सर्फ कीजे अब जी दूसरा शेक है उसमें हम बनाना चॉकलिट शेक पनाएंगे तो इसके लिए मैंने यहां पे कोका पाउडर के जगा पे आकोई और डेरी चॉकलिट पी यूज कर सकते हैं बड़ कोका पाउडर एक हेल्दी ओप्शन है और इसके साथ हम एक चुठाई छुटे चम्मा जितना डालचेनी पाउडर डालेंगे और मिठास के लिए अब हम इसमें डेट्स डाल देंगे तो यह दोनों ही तरह के मिल्चेक बहुत ही अल्टिमेट है और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको यह बहुत जादा पसंद आएंगे तो मेरी यह दोनों मिल्चेक की रेजपी आप घर पर ज़रू बना कर ट्राई कीजएगा अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं त तो लाइक शेट जदूर करें फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर